हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल Mathematical Journey पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले ncert class 12th exercise 9.3 और एक्सरसाइज 9.3 की क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। differential equation, अवकल समीकरण चैप्टर है हमारा। इसके पहले मैं एक्सरसाइज 9.2 के सारे क्वेश्चन को अपलोड कर चुका हूँ। ये हमारी एक्सरसाइज 9.3 है, इसके कुछ क्वेश्चंस हैं जिसको हम अच्छे से एक एक करके देखेंगे। इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है एग्जाम के लिए। स्टार्ट करते हैं हमारी क्लास। फर्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन देकर रखा हुआ है x upon a plus y upon b equal one. X upon a plus y upon b equal one, ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन में सिर्फ हमको जो स्वेच्छ अचर राशियाँ है इनको यहाँ से विलुप्त करना है, यहाँ से हटाना है, एलिमिनेट करना है। इसके लिए क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे देखिएगा। ये एक बार फिर से मैं लिख रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा। ए और बी को एलिमिनेट करना है, अचर राशि जो दी, दी होगी उसको हमको यहाँ से हटाना है। इसके लिए हमको इसको डिफ्रेंशिएट करना है, इसका अवकलन करना है। अब एक बार अवकलन होगा, दो बार अवकलन होगा, ये क्वेश्चन पर डिपेंड करेगा कि कैसे हम लोग उसको वैल्यूज़ को हटा सकते हैं। क्वेश्चंस में ज़्यादातर क्वेश्चन में एक्सरसाइज 9.3 के हमको स्विच अचर जो राशियाँ होगी उसको यहाँ पर विलुप्त करना है, एलिमिनेट करना है। देखिए ये देखकर रखा हुआ है हमारे पास x upon a plus y upon b is equals to one. Eliminate करना है ए और बी को। इसके लिए हम, हम लोग क्या करेंगे, differentiation with respect to x both side, differentiation with respect to x both side. देखिए d by d x of ये हो जाएगा हमारे पास x upon a plus d by d x of ये हो जाएगा y upon b equal d by d x of ये हो जाएगा हमारे पास वन। अब दोस्तों डिफरेंशिएशन कैसे होता है, बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्या है, यहाँ पर मैं वो भी आप लोगों को समझाऊँगा, ध्यान से देखिएगा। ये हो जाएगा वन अपॉन ए, हम लोगों ने बाहर कर दिया, जिसका डिफरेंशिएशन नहीं होगा। D by d x of ये हो जाएगा हमारे पास x plus d by d x of यहाँ पर होगा वाई, और वन अपॉन बी हम लोगों ने यहाँ से बाहर कर दिया क्योंकि ये डिफरेंशिएट नहीं होंगे, इसका अवकलन नहीं होगा। Equal d by d x of one, तो d, d by d x of one ये होता है जीरो। अब दोस्तों डिफरेंशिएशन बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्या है, d by d x of x जो होगा इक्वल ये हो जाएगा एक्स की पावर अगर मैं एन लिख देता हूँ तो बेसिक फार्मूला एन एक्स की पावर एन माइनस वन बनता है। अब यहाँ पर एक्स की पावर वन हो जाएगी तो ये हो जाएगा हमारे पास one upon a plus one upon b का डिफरेंशिएशन नहीं होगा, और d by d x of y लिखा हुआ है तो एक्स के रिस्पेक्ट में वाई का डिफरेंशिएशन नहीं होता है, अवकलन नहीं होता है, तो उसको हम d y by d x लिखेंगे, इक्वल क्या हो जाएगा हमारे पास जीरो। अब देखिए यहाँ से हमको अभी भी क्या करना है, इस वन अपॉन बी को यहाँ से हटाना है, अब वन अपॉन बी को हटाना है और वन अपॉन ए को हटाना है। इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, एक बार फिर से यहाँ पर इसका डिफरेंशिएशन करेंगे। तो differentiation with respect to x both side again, differentiation with respect to x both side again, फिर से एक बार हम इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो इससे होगा क्या, फिर से डिफरेंशिएशन करने पर होगा क्या, यहाँ पर समझिएगा, ये हो जाएगा d by d x of one upon a plus one upon b ये हो गया हमारे पास, और d by d x of ये हो गया d y by d x equal d by d x of zero तो यहाँ पर मैं जीरो लिख देता हूँ। अब d by d x of one upon a या वन अपॉन ए को बाहर करके वन का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो कोई भी अचर राशि का जो अवकलन होता है वो होता है जीरो। तो जब d by d x of one upon a करेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास जीरो प्लस यहाँ पर one upon b d by d x of d y by d x ये हो जाएगा d square y by d x square. इसकी जगह पर हम लोग लिख देंगे डी एक्स स्क्वायर इक्वल कितना हो गया जीरो। अब हमारा टारगेट सिर्फ और सिर्फ यही है कि हम ए और बी जैसे जो अचर राशि है उसको यहाँ से हमको एलिमिनेट करना है, हटाना है। तो इसके लिए ये देखिए यहाँ पर जीरो हो गया, तो एक बार मैं फिर से स्टेप बढ़ा देता हूँ, one upon b d square y by d x square equal ये हो गया हमारे पास जीरो। तो इस बी को ट्रांसफर कर दीजिए, d square y by d x square equal ये हो गया हमारे पास जीरो। तो दोस्तों ये इसका सॉल्यूशन है, इसका आंसर है। यहाँ से हम लोगों ने क्या किया, ए और बी के जितने स्वेच्छ अचर थे उसको यहाँ से हमने हटा दिया। तो ये हमारे क्वेश्चन का सॉल्यूशन है। पूरे क्वेश्चन में लगभग हम लोगों को ऐसा ही सॉल्व करना है जैसा क्वेश्चन बोलेगा। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट था हमारे पास, एक से पांच तक प्रत्येक प्रश्न से स्वेच्छ अचर ए और बी को विलुप्त करना है और जो वक्र होगा उसके कुल निरूपित करने वाले अवकल समीकरण हम लोगों को ज्ञात करना है, जो कर्व होगा। चूंकि ये कर्व का इक्वेशन है, वक्र का इक्वेशन है, तो इसको इस हिसाब से भी समझेंगे। आगे के क्वेश्चंस में बाकी सारी डिटेल्स भी और इसकी आएगी, तो उन क्वेश्चंस में हम उसके बाकी चीज़ों को भी यहाँ से ध्यान से देखेंगे। तो ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है जिसका सॉल्यूशन मैंने कर दिया है। हर एक कॉन्सेप्ट में, हर एक कॉन्सेप्ट में कुछ चीज़ें आती है तो वो कॉन्सेप्ट हम लोगों को देखना पड़ेगा इस एक्सरसाइज के लिए कि कैसे हम कॉन्सेप्ट को हटा दें। आगे बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते। ध्यान से देखिए question number second, question number second क्या देकर रखा हुआ है, क्वेश्चन नंबर सेकंड देकर रखा हुआ है, question number second exercise 9.3 y square equal a, ये हो जाएगा b square minus x square. अब दोस्तों यहाँ से हमको ए और बी को एलिमिनेट करना है, ए और बी को हटाना है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करने वाले, वाई स्क्वायर इक्वल ए से अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा a b square minus a x square. ये इक्वेशन बना ली हम लोगों ने, इसको हम इक्वेशन नाम दे सकते और आगे भी सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। मतलब इसको इक्वेशन अगर नहीं भी देंगे तो भी चलेगा और इक्वेशन नंबर नाम देकर आगे सॉल्व करेंगे तो भी चलेगा। देखिए इसका डिफ्रेंशिएशन करते हैं, differentiation with respect to x both side, differentiation with respect to x both side, x का दोनों पक्षों के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन करने पर तो ये हो जाएगा हमारे पास d by d x of y square equal d by d x of a b का square minus d by d x of a x square. Step बढ़ाऊंगा, आराम से हम लोग सॉल्व करेंगे, कॉन्सेप्ट आप लोगों को क्लियर होना चाहिए। ये देखिए दोस्तों d by d x of y square लिखा हुआ है, वाई के, वाई को हमको क्या करना है, डिफ्रेंशिएट करना है एक्स के रिस्पेक्ट में। तो वाई को हम एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन नहीं कर सकते, लेकिन चेन रूल से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो पहले पावर का डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारे पास टू वाई और ये हो जाएगा d y by d x. ये बेसिक कॉन्सेप्ट चेन रूल का है, यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा। इक्वल ये पूरा का पूरा हो जाएगा हमारे पास जीरो माइनस ए को हम बाहर करेंगे और d by d x of एक स्टेप और बढ़ा दे रहा हूँ मैं, ये हो जाएगा हमारे पास एक्स स्क्वायर। बेसिक कॉन्सेप्ट्स के ऊपर ध्यान देना है। ये हो जाएगा two y d y by d x इक्वल, ये जीरो को मैं हटा देता हूँ, ये हो जाएगा हमारे पास माइनस एक्स स्क्वायर का जब डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो टू ए और टू ए यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास, ये वाला टू मैंने नीचे लिख दिया, ये वाला ए लिख दिया है, एक्स। ध्यान से देखिएगा क्या हम लोगों ने यहाँ पर सॉल्व किया है, कैसे हम लोगों ने यहाँ पर सॉल्यूशन लेकर आए। तो ये हो गया हमारे पास टू ए एक्स। अब दोस्तों ये देखिए, ये हो गई हमारे पास एक बार डिफ्रेंशिएशन करने पर, तो ये इसको हमने इक्वेशन नंबर वन बना दिया, इक्वेशन नंबर वन बना दिया। हमको क्या करना है, हमको एलिमिनेट करना है। एलिमिनेट करना है मतलब कि यहाँ से हमको ए और बी को विलुप्त करना है, ए और बी को हटाना है। तो हम लोगों ने बी को तो हटा दिया है, यहाँ से हम लोगों को ए को हटाना है। तो एक बार फिर से हम डिफ्रेंशिएशन करेंगे अगेन, यहाँ पर differentiation with respect to x both side again, x के सापेक्ष फिर से इसका अवकलन करने पर, तो देखिए d by d x of ये हो जाएगा हमारे पास टू वाई और ये हो जाएगा d y by d x. Two को सामने अलग रखकर सॉल्व करेंगे तो भी चल जाएगा, या क्या कीजिए ये वाले टू से यहाँ से इस टू से इस टू को कैंसिल कर दीजिए, एक इक्वेशन और बना लीजिए, ये हो जाएगा y d y by d x equal minus a x. तो ये दोस्तों ये बन गई हमारी इक्वेशन नंबर वन। अगर इक्वेशन इसको बनाते तो भी हम इसको सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन जब यहाँ से कैंसिल हो रहा है तो आप लोग कैंसिल आउट कर लीजिएगा, चेक कीजिएगा ध्यान से कहाँ पर हम लोगों ने क्या क्या चीज़ें सॉल्व की है। तो अब यहाँ पर ये जो टू वाई है, ये वाला टू वाई हमारे पास नहीं होगा, हमको अब इसको डिफ्रेंशिएट करना है। फर्स्ट फंक्शन सेकंड फंक्शन का कॉन्सेप्ट लगेगा। यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारे पास माइनस का ए एक्स। अब दोनों पक्षों में हमको डिफ्रेंशिएशन करना है, तो ये हो जाएगा d by d x of minus a x. अब देखिए फर्स्ट फंक्शन सेकंड फंक्शन का कॉन्सेप्ट है यहाँ पर, फर्स्ट फंक्शन का डिफ्रेंशिएशन नहीं करेंगे, d by d x of second function d y by d x plus second function d y by d x, और यहाँ पर डी बाई डी एक्स, यहाँ पर हमने फर्स्ट फंक्शन का डिफ्रेंशिएशन कर दिया और सेकंड फंक्शन का कुछ नहीं करेंगे तो d y by d x equal, यहाँ से देखिए ये हो जाएगा खाली हमारे पास माइनस का ए। अब इसको थोड़ा और सॉल्व कर लेते हैं, ये हो जाएगा हमारे पास वाई, इसको हम लिख लेंगे d square y by d x square plus ये हो जाएगा हमारे पास d y by d x पूरे का होल स्क्वायर इक्वल, ये बच गया माइनस ए, इक्वेशन नंबर सेकंड। अब दोस्तों बी तो हमने एलिमिनेट कर दिया था, बी की वैल्यू को तो हमने हटा दिया था, अब हमको क्या करना है, यहाँ से ए की वैल्यू को भी हटाना है। तो इक्वेशन नंबर फर्स्ट जो हम लोगों ने बनाया है इसको चेक कीजिए, इक्वेशन नंबर फर्स्ट क्या बनाया हम लोगों ने, ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट है हमारे पास y d y by d x equal minus a x. तो यहाँ से हम ए को एलिमिनेट कर सकते हैं, ए को यहाँ से हम हटा सकते हैं, तो हम लोग क्या करने वाले, equation second divided by equation first, equation second divided by equation first, समीकरण दो, इसमें हम भाग दे देंगे समीकरण एक से। तो इक्वेशन सेकंड क्या है, चेक कीजिए, यहाँ से इक्वेशन सेकंड है हमारे पास, एल एच एस को एल एच एस से भाग देना है, आर एच एस को आर एच एस से भाग देना है, y d square y by d x square और plus d y by d x whole square equal minus a, denominator में यहाँ से ये हो जाएगा हमारे पास y d y by d x equal, ये हो जाएगा माइनस का ए एक्स, इस माइनस ए से माइनस ए को कैंसिल कर देंगे, क्या बचा हमारे पास यहाँ पर, ये बचा वाई डी स्क्वायर वाई को हम वाई डबल डैश लिख सकते हैं, प्लस इसको हम लिख सकते हैं वाई डैश और इसका स्क्वायर, चेक कीजिएगा वाई डैश का स्क्वायर लिखा हुआ है, equal y d y by d x को इधर लेकर आ जाएंगे तो वाई और ये हो जाएगा वाई डैश। अब वन अपॉन एक्स है तो एक्स को ट्रांसफर करके यहाँ पर इस पोजीशन में लिख लीजिए, डिनोमिनेटर में था तो मल्टीप्लाई होने के बाद वो न्यूमरेटर में दूसरे साइड में आ जाएगा, अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए तो हो जाएगा एक्स वाई ये हो जाएगा हमारे पास एक्स वाई और y double dash plus x y dash और वाई डैश का square minus y y dash equal ये कितना बचा यहाँ पर? ज़ीरो। इसको ट्रांसफ़र करके हम लोगों ने इधर लेकर आ गए। आंसर चेक कीजिएगा, x y y double dash plus x y dash इसका होल स्क्वायर है। लगे तो आप इसको यहाँ पर ब्रैकेट लगा दीजिए ताकि आपको कोई कंफ्यूजन यहाँ पर किसी प्रकार से ना हो। यहाँ पर ब्रैकेट लगाइएगा, minus y y dash equal zero. तो दोस्तों ये है हमारे क्वेश्चन का सॉल्यूशन, क्वेश्चन नंबर सेकंड।